यदि आपकी भी मनी प्लांट बार बार सूख जाती है, कई बार आपने मनी प्लांट का जो पौधा है वो लगा लिया है, लेकिन मनी प्लांट चल नहीं पाती, बिल्कुल ग्रोथ नहीं कर पाती है और सूख जाती है और आप इस चीज़ से परेशान हैं, तो आज इस वीडियो में मैं लेके आया हूं मनी प्लांट के लिए एक स्पेशल फर्टिलाइज़र, जिसे यूज करने से आपकी मनी प्लांट बहुत तेज़ी से बढ़ेगी और नहीं सूखेगी गर्मियों में। तो वो कौन सा फर्टिलाइज़र है आज इस वीडियो में हम जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे agro tech gardening यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों सामने आप जो मनी प्लांट देख रहे हैं, काफ़ी हरी भरी बनी हुई है। मनी प्लांट लगाते समय हमें चार बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि हमें जो मनी प्लांट का जो पौधा लगाना है, ज़मीन पर या गमले में हम लगा रहे हैं, तो हमें उसकी सोल कैसे तैयार करनी होती है, तो जानिए। आपको 70 परसेंट तो गार्डन की नॉर्मल मिट्टी चाहिए आपको, 10 परसेंट हमें नदी की जो रेत लेनी है, जो सैंड बोलते हैं वो लेनी है, और 10 परसेंट हम वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद लेंगे। इसके अलावा 10 परसेंट हम लेंगे कोकोपीट। अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी एक अच्छी सॉइल बनके तैयार हो जाएगी, जिससे ज़्यादा पानी बहुत देर तक नहीं ठहरेगा। क्योंकि कई बार क्या होता है कि पौधे को हम अंदर भी घर में रख लेते हैं, तो इसमें क्या है कि ज़्यादा पानी देर तक ठहरे नहीं। ज़्यादा पानी यदि देर तक ठहरेगा तो इसकी जो जड़ें होती हैं, रूट्स, वो गलने के चांसेस बन जाते हैं। तो आपको ऐसी सॉइल बनानी है। इसके अलावा अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो कभी आपकी मनी प्लांट सूखेगी नहीं और खूबसूरत और चमकदार रहेगी। मनी प्लांट बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। और हमको इसके अलावा क्या करना है कि जो हमारी मनी प्लांट होती है उस पर सुबह शाम पानी का हमें स्प्रे करना चाहिए, जिससे कि मनी प्लांट की जो पत्तियां हैं वो खूबसूरत और चमकदार रहें और साथ ही साथ मनी प्लांट के पौधे को पानी भी मिलता रहे। इसके अलावा मनी प्लांट को हम देखिए ज़्यादा डायरेक्ट धूप में नहीं रख सकते। आप ऐसी लोकेशन पर रखें जहां पर मनी प्लांट पे हल्की सी या तो सुबह की धूप आए या शाम की, मतलब सुबह शाम की धूप आ जाए तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ऐसा करना है, डायरेक्ट आप इसको धूप में नहीं रख सकते, क्योंकि डायरेक्ट आप इसे धूप में रखेंगे तो मनी प्लांट आपकी कभी चल नहीं पाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस मनी प्लांट पे देखिए अभी छाया बनी हुई है और मनी प्लांट बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अब बात आ जाती है जिन लोगों की वो मनी प्लांट सूख जाती है वो इसी वजह से सूखती है क्योंकि वो या तो मनी प्लांट को डायरेक्ट धूप में रख देते हैं या उसमें जो मूल्य पोषक तत्वों की कमी होती है तो पौधा इसलिए सूख जाता है। जानेंगे मनी प्लांट के लिए स्पेशल फर्टिलाइजर। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक गिलास में पानी लिया हुआ है, क्योंकि छोटी मनी प्लांट है तो कम डालेंगे हम फर्टिलाइजर। और मेरे हाथ में आप ये जो चीज़ देख रहे हैं, ये दोस्तों मैंने संतरा लिया हुआ है, यानी कि ऑरेंज।
अब देखिए, कई बार क्या होता है कि हम संतरे के जो छिलके होते हैं, उनका तो fertilizer हम बनाते ही बनाते हैं, लेकिन जैसे कि आपने देखा होगा कि money plant के लिए दूध बहुत अच्छा यानी मिल्क बहुत अच्छा होता है, डालने से money plant की ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ती है। इसी तरह से जैसे कि हम यूज कर रहे हैं संतरे के छिलके, तो हमें क्या करना है, इसमें से लगभग जो संतरा मैंने लिया हुआ है, जब इसका जो रस है उसका हम इस्तेमाल करेंगे अपनी money plant में, तो सिर्फ तीन दिन में आपकी money plant की ग्रोथ होने लगेगी। इसके रस को और गर्मियों में money plant बिल्कुल नहीं सूखेगी। अब इसको हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं जानिए। यहाँ पर ये जो संतरा मेरे हाथ में जो आप देख रहे हैं, और देखिए एक गिलास में मैंने पानी लिया हुआ है। अब इसमें से हम दो भाग कर लेंगे और हल्का सा आ, इसमें से रस इस गिलास में हम डालेंगे। तो पानी इतना मैंने लिया हुआ है, छोटा गिलास है। और इसका आप money plant के जो पत्तियां हैं उन पे स्प्रे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। स्प्रे भी कर देंगे तो money plant की जो पत्तियां हैं वो खूबसूरत और चमकदार दिखने लगेंगी। तो चलिए मैं इस fertilizer को अब तैयार कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसके देखिए दो भाग कर लिए हैं और यही वो money plant के लिए स्पेशल fertilizer है जो कि हमारी money plant की ग्रोथ को फिर से शुरू कर देगा, money plant को सूखने नहीं देगा। तो चलिए अब इसको बना के हम अपने money plant में डाल देंगे। इसे डालने के बाद में आप एक महीने तक बिल्कुल कुछ मत डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी money plant बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगी और बहुत घनी हो जाएगी और आप एक महीने तक बिल्कुल फ्री हो जाएंगे। आपको अपनी money plant में सिर्फ पानी डालना है, fertilizer की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी। अब इसे मैं अपनी money plant के पौधे में डाल देता हूँ। तो दोस्तों आप इस तरीके से अपनी money plant को बहुत ज़्यादा खूबसूरत और घनी बना सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी वीडियो आपको अवश्य पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को अब सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.